हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब आश्या करते आप सब ठीक हूंगे आज मैं आपको multi color में डिजैन बनाना शीकोंगे इस या baby sweater daddy sweater jacket किसी में apply कर सकते हैं आप इसके color two color में बनाना चाहता है या multi color में भी इसको बना सकते हैं तो starting में यह यह design 5 की multiply में से फंदेश चाहिए 2 फंदेश में एक्स्ट्रा लेजिएगा एस टिच के लिए तो मैं जैसे हम आपना बार्डर बना लेते हैं स्टार्टिंग से में आपको बताती हूं यह हमारा front side और यह इसकी back side तो front side में पहली सलाई हम सेधी बनाईए पूरी सलाई सिम्पल सीधी सीधी बनाके मैं आपको दिखाती हूं यह दे कि friend मैंने इसकी one row complete कर लिया आप इसकी second row यह भी back side से भी सीधी सीधी बनानी है ज़िए मैं आपको पूरी सलाई complete करके आपको दिखाती हूं यह सीधी सीधी ही बनानी है कि यह दे Constitution मैंने तू रो कंप्लीट कर ली है को दिशन के तैस्ते सलाई य हम फंड्ड साइड से उल्टी उल्टी बनाएंगे ये मेरे тобम स्वी उल्टी उल्टी ही बनाएंगे तो यह स्लाहीं आपको कंप्लीड करके देखाएं सब्सक्राइब ये तिसरी, चोत्वी सिलाइब तो मैं इसमें ये ये भी ऐसी मैं इसमें टूरो और ऐसे ही कंप्लेट करके दिखाते हूं बैक साइड से तो.." इस सीदि हागे और फरंट साइड से उल्ठ इनकर में ये करके इसमें दो से लाहें और करके दिखाते हूं इदे कि फ्रेंड्स मैंने ये कंप्रेट कर ली है अभी हमाय डिजाइन की सात्वी सिलाई इसमें ये छे सिलाई हो तो ये उल्टी सीधी यहां से सीधी सीधी उल्टी सीधी ही बनेगी तो अभी हमाय डिजाइन की जो सात्वी सिलाई है उसमें हम डिजाइन डा अभी देखो यह है वान टू थ्री ठीक है थ्री वाड़ा फंदे से यह वान टू थ्री फोर इसके सीधे वाले में फोर में हमें इसको डालना थागे को और यहां से अपना एक लूप निकालेंगे एक फंदा निकालेंगे यहां से यह से अभी हम दो फंदे सीधे बनाएंगे वान अब फिर एक लूप निकालेंगे फिर इसमें तेन फंदे हम बनाएंगे वान टू थ्री अब इसमें यहां से हम तीसरा थागा तेन फंदे बनाएंगे यह एक जंग ऐसे ही हमें यह तीन फंदे उठाने हैं अब फंदों को थोड़ा डेलाएं बनाना आएशे अब ऐसे जैसे हमने यहां पे किया था ऐसे हम आके करेंगे यह वान टू थ्री 3 वाले फंदे के लाइन से नीचे जाते हुए 1,2,3,4 यहां पर हमने सलाइड डालनी है और इसमें एक दागा निकालना है इसको यह वाला दागा जो है हम डीला रखेंगे अब 2 फंदे इसमें बनाएंगे सीधे फिर यहां और यह तो अभी यहां से एक और निकालेंगे यहां से फिर आ गये थ्री फंदे हम बनाएंगे सीधे अब फिर एक और ही से निकालेंगे इसी तरह नहीं पूरी रोप को अपको कम्प्लीट करके दिखाते हूं यह देके फ्रेंड्स मैंने इस तरह यह पूरी रोप कम्प्लीट करके दिखाते हूं कर लिए अब हमारे डिजैन की आठ मीरो है और डिजैन की लास्ट सलाई है तो इसमें हम यह पहला फंदा उल्टा बुनेंगे यह स्टिच को हम बुनेंगे उल्टा आपके मर्जिय आप बुनू या ना बुनू आपके उपर यह देखो अब आगे देखो यह है जो हमने उठाया ता फंदा और यह लास्ट वाल यह है इसके साथ वाड़ा फंदा इन दोनों फंदा को एक साथ बुनना है यह दागा पीछे करके बुनना है जो यह वाला है पंदे वाला यह उठाया हुआ भी अरे दूसरा इसको हम यह आगे से ले जाते हुए दोनों का एक करना है अभी एक फंदा सीधा और अभी देख यह बीच का है ने जो तीसरा फंदा यह तीसरा फंदा जो बीच वाला हमने उठाय था और यह वाला फंदा हमने जो यह वाले फंदे हैं पहले वाला फंदा है हमने यह आगे से ही बनाया था ऐसे इसको आगे से ना बना कर इसको यह पीछे से यह बढ़ा हुए जैसे ठीक है अब फिर एक फंदा सीधा स्वरी एक फंदा सीधा अब यह वाला फंदा भी पीछे से लाश्ट वाला फंदा भी पीछे से यह बनाएंगे अब देखो जो यह बाला फंदा उठाए हुआ और इससे अगला फंदा उनको हम आगे की सेट से सीधा बुनेंगे अब एक फंदा सीधा और अब यह सेंटर वाला जो बीच वाला फंदा है जो उठाया था उसके साथ और इस वाले फंदे को इकटा हम पिछले से बुनेंगे यह पीछे ऐसे फिर एक फंदा सीधा और फिर यह उठायवा फंदा और यह साथ वाला फंदा इसको हम पीछे से ही बुनेंगे जो पीछे वाले फंदे जो फंदे हमने थ्री उठाये थे उन में से फर्स्ट वाला फंदा आगे की तरफ से बुनना है सीधा और जो दो फंदे हैं वो बैक साइड से पीछे की तरफ से ही बुनेंगे दोनों ऐसे यह देखो यह हमारा डिजान कुछ ऐसे लगेगा मैं यह पूरी रोप को कंप्लेट करके ऐसे दिखाते हूं यह देखे फ्रेंड्स मेना अपनी रोप कंप्लेट कर लिया है यह हमारा डिजान ऐसे ही बनता जाएगा आशा करते हूं कि यह आपको अच्छा लगेगा और